Hello everyone, welcome back to my channel this side Siddhi. And आज की क्लास में हम सभी डिस्कस करने वाले हैं जितने भी स्टूडेंट ने IGNOU MA History में एडमिशन लिया है और आप सभी का जो सेशन था वो था आपका जून 2023 का, राइट। तो जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जून 2023 के बाद हमारा जो MA History का सिलेबस है और जो Subject's है वो चेंज हो चुके हैं। तो आज की क्लास में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ कि जितने भी स्टूडेंट ने First Year कंप्लीट कर लिया है या करने वाले हैं, तो Second Year में आप सभी को कौन-कौन से सब्जेक्ट को यहाँ पर चूज़ करना है और Second Year में हमें कौन-कौन से सब्जेक्ट यहाँ पर पढ़ने हैं और उनके क्या-क्या सिलेबस है। तो इस पर कंप्लीट वीडियो हमें यहाँ पर आज की क्लास में हम करने वाले हैं, जिसमें आपके को सारे जितने भी डाउट होंगे वो क्लियर हो जाएंगे। तो बिना वीडियो को स्किप करें वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो, ताकि आगे आने वाली वीडियो से नोटिफिकेशन अपडेट आप सभी को मिलते रहे। तो जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अब जो हमारा नया जो कोर्स का कोड है वो MAHI है। मैं दोबारा बता रही हूँ, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं जो First Year में जितने भी लोगों ने एडमिशन लिया था जून 2023 में, तो हमारे First Year में भी 6 सब्जेक्ट थे। इसी तरीके से Second Year में भी आप सभी के पास 6 Subject's होंगे। बट अभी आप देखोगे कि जब अभी आप अपना री रजिस्ट्रेशन को फॉर्म फिल करेंगे तो उसमें आपके पास टोटल 7 Subject's होंगे, ठीक है। तो उसमें से आपको चूज़ करना होगा कि आपको कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो उस पर मैं आज की क्लास में आपको बताने वाली हूँ विद क्वेश्चन पेपर के साथ, ताकि आप लोगों को भी एक आइडिया हो जाए कि आपको कौन सा लेना सही रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास को। बट उससे पहले आप में से कई ऐसे स्टूडेंट होंगे जिन्होंने अभी तक जो पुराने सिलेबस के अकॉर्डिंग होंगे, जिनका कोर्स कोड MAH होगा और यहाँ पर उसमें उनके पास टोटल 4 सब्जेक्ट होते हैं, राइट। तो अभी तो आज की क्लास में हम यहाँ पर 6 सब्जेक्ट के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, लेकिन आप में से कुछ ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनका जो सिलेबस है वो पुराना होगा और आपने भी कई ऐसे स्टूडेंट होंगे जिन्होंने Second Year में अभी तक एडमिशन नहीं लिया होगा। तो अगर अब आप लेना चाहते हो और आप ये चाहते हो कि हमें कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहिए कौन सा नहीं, तो उस पर हमारे चैनल पे ऑलरेडी आपको वीडियो देखने को मिलेगी। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आइए चलिए देखते हैं। तो जैसे कि आप सभी देख सकते हैं कि आपको हमारे जो यूट्यूब चैनल है History Edupoint उस पर आना है और उसके प्लेलिस्ट वाले फोल्डर को ओपन करना है। जैसे ही आप प्लेलिस्ट वाले फोल्डर पर जाएंगे तो Second Year की कोई भी प्लेलिस्ट उठा करके आप चेकआउट कर सकते हैं। जैसे कि आप सभी देख सकते हैं कि लाइक हमारे पास सबसे पहले MHI09, MHI08 है ना, तो हर एक प्लेलिस्ट में किसी भी प्लेलिस्ट को ओपन कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर MHI09 की प्लेलिस्ट को ओपन कर रही हूँ और आप स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो आपको देखो ये वीडियो यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, ठीक है। कि आपको यहाँ पर देखना है कि कौन सी यहाँ पर आपको Second Year में कौन से फोर सब्जेक्ट लेने चाहिए कौन से नहीं, तो ये मैंने डिटेल में बताया हुआ है। अगर आप में से अभी तक जितने भी स्टूडेंट ने ये वीडियो नहीं देखी है तो आप जाकर देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। अदरवाइज आप इस तरीके से जाकर के इस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। तो ये पुराने सिलेबस वाले स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो है। आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे जितने भी स्टूडेंट ने नया यहाँ पर जून 2023 में एडमिशन लिया या जनवरी 2024 में, और इन फ्यूचर अब जितने भी लोग IGNOU MA History में एडमिशन लेंगे तो अब आप सभी को सिक्स Subject's पढ़ने हैं, राइट। तो अब आपके पास कौन-कौन से सब्जेक्ट होंगे और सेवन में से कौन से सिक्स Subject's आपको चूज करने हैं, आइए चलिए देखते हैं। बट ये ओल्ड सिलेबस वाले स्टूडेंट को यहाँ पर आप अपनी इस कंप्लीट वीडियो को देख सकते हैं, जिससे आपको हेल्प हो जाएगी कि आपको कौन से सब्जेक्ट लेने चाहिए और कौन से नहीं। तो यहाँ पर हम अपने वापस इस पे आ गए हैं। तो यहाँ पर आप सभी देखोगे कि हम इसमें Second Year के सिलेबस के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आपने ऑलरेडी देखा है कि अब जो आपके पास सब्जेक्ट होंगे उनका कोर्स कोड होगा MHI03, zero eight, zero nine, जी और ten, eleven, M P S C zero zero four और M G P zero zero four, ठीक है। अब अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आप सभी देखो कि अब आपके पास जो कंपलसरी वाले सब्जेक्ट है zero three, zero eight, zero nine, ten और इलेवन, ये फाइव जो Subject's हैं ये कंपलसरी है, ये आपको मिलेगा ही मिलेगा, आपको इसे अब पढ़ना ही होगा, ठीक है। अब बात आती है तो चूज जो आपको Second Year में करना है इस बार, वो इन दोनों सब्जेक्ट में करना है। एक आपका M P S C zero zero four है और दूसरा हमारा M G P zero zero four है। तो ये आप कह सकते हैं एक तरीके के पॉलिटिकल साइंस के सब्जेक्ट है जो कि आपको अब MA History में देखने को मिलने वाला है। तो इन दोनों में से कौन सा बेस्ट रहेगा आपको आपके सिलेक्शन के लिए, तो ये हम यहाँ पर देखने वाले हैं सिलेबस के साथ। तो वीडियो को स्किप मत करना, एंड तक बने रहना। और हम बाकी के फाइव Subject's भी देखेंगे कि इन फाइव Subject's में हमें क्या-क्या पढ़ना होगा इस बार। तो यहाँ पर जितने भी चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो Second Year के लिए, First Year के लिए PAID Classes, नोट्स, असाइनमेंट सब कुछ अवेलेबल है। उसके लिए आप इस WhatsApp नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, सिर्फ WhatsApp मैसेज के थ्रू, कॉल अलाउड नहीं है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे तो हमारा जो सबसे पहला सब्जेक्ट होगा वो होगा आपका MHI103। आपके इस सब्जेक्ट का नाम है हिस्टोरियोग्राफी, यानी कि इतिहास लेखन की बात है। तो ये हमारे पुराने सिलेबस में भी था और नए सिलेबस में भी आपको ये चीज़ देखने को मिलने वाली है। तो यहाँ पर ये जो, ये जो हमारा जो ये जो सब्जेक्ट है हिस्टोरियोग्राफी, ये बहुत ही रेयर स्टूडेंट्स होते हैं जिन्होंने इसके बारे में कभी पढ़ा होता है, ठीक है। तो हिस्टोरियोग्राफी यानी कि जो हिस्टोरियंस हिस्ट्री राइटिंग लिखते हैं।
इसके बारे में हम बात करेंगे, वो भी इस चैप्टर में, इस पूरे बुक में हिस्टोरियोग्राफी हमें करना होता है, ठीक है। तो पहले तो अपनी इस, ये देख लेते हैं, चलो सिलेबस बाद में देखेंगे, पहले हम सब्जेक्ट को देखते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, आपका जो नेक्स्ट सब्जेक्ट है वो है MHI08। ये जो आप सिलेबस देख रहे हो तो ये सिलेबस MHI08 है। तो ये सिलेबस हमारा पूरा का पूरा कम्प्लीटली चेंज हो गया। पहले भी हमारे पास MHI08 था। हमारे इस बुक का नाम है इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी। तो यहाँ पर हम बात करेंगे आपके पर्यावरण से रिलेटेड। तो ये वाली जो बुक है इसके अंदर हम इन्वायरमेंट से रिलेटेड हिस्ट्री को कनेक्ट किया गया है और बताया गया है। बट याद रखना ये वाला जो MHI08 होगा और जो पुराना है दोनों पूरे कम्प्लीटली इन्होंने चैप्टर्स को बदल के रख दिया है। अब यहाँ पर नए नए चैप्टर्स हमें देखने को मिलने वाले हैं। तो चलो कोई बात नहीं, हमें पता है MHI3 और 8 तो कंपलसरी है हमारे एग्जाम के लिए। आगे देखो नेक्स्ट जो सब्जेक्ट होगा वो होगा हमारे पास MHI109, जिसमें हम इंडियन नेशनल मूवमेंट यानी कह सकते हैं ये हम पढ़ने वाले हैं Modern History यानी आधुनिक इतिहास के बारे में। आपके पास MA History 2nd Year में एक ही सब्जेक्ट है, वो है MHI109। इसमें भी मैक्सिमम आपके कुछ चैप्टर्स को ऐड किया गया है, वो क्या किया गया है वो अभी हम बात करेंगे, लेकिन आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आप देखोगे MHI10, ठीक है। 10 की अगर हम बात करें तो 10 और 11 दोनों ही सेम बुक है। ये आपका अर्बनाइजेशन शहरीकरण के ऊपर बात है। तो इन्होंने इस बार क्या करा है, आपके MHI10 को दो बुक में डिवाइड कर दिया है। तो आपके इस वाले बुक के अंदर भी हमें इंडियन हिस्ट्री पढ़ना है, एंशिएंट, मेडिएवल और मॉडर्न, बट हम इसमें अर्बनाइजेशन पे हमारा मेन फोकस होगा, ठीक है। तो पार्ट 1 इन्होंने इस आपके 10 में डिवाइड कर दिया है और जो बाकी के कुछ चैप्टर हैं वो इन्होंने MHI11 में कर दिया है। तो ये आप देखोगे 1300 से 1950 का अर्बनाइजेशन कैसा था वो अब इन्होंने नेक्स्ट बुक में कर दिया है, वो हो गया आपका MHI111 में, ठीक है। तो ये हमारे पास ओवरऑल Subject's है। तो यहाँ पर आपने देखा कि 3 तो देखो, अगर हम आपके हिस्टोरियोग्राफी की बात करते हैं तो ये तो हमारा बिल्कुल अलग ही कॉन्सेप्ट आपको देखने को मिलता है। बट अगर मैं आपके MHI8, 9, 10, 11 की बात करूँ तो देखो 8, 10 और 11 तीनों में सेम चीज़ ही करनी है आपको, इंडियन हिस्ट्री, एंशिएंट, मेडिएवल और मॉडर्न। बट 8 में हमारा फोकस इन्वायरमेंट पर होगा और 10 और 11 पे हमारा फोकस अर्बनाइजेशन यानी शहरीकरण पर होने वाला है। अब 9 में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि 9 में हम सभी सिर्फ और सिर्फ Modern History को कवर करने वाले हैं। क्लियर हो गया? चलिए अब बात करते हैं, क्योंकि अब तो ये सारे Subject's कंपलसरी हैं, ये तो हमें मिलेगा ही, लेकिन हम आगे बात करते हैं जो नया हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। ये पूरा सिलेबस है, ये मैं अभी आपको बताऊंगी।
अब देखो जो हमारे पास नेक्स्ट है, आपकी चॉइस होगी कि आप M P S C zero zero four यानी social and political thought in modern India, या तो आपको ये सब्जेक्ट लेना है। इसके सिलेबस में आप देखोगे तो टोटल फिफ्टीन चैप्टर आपको इसमें देखने को मिलेगा। नेक्स्ट जो हमारा जो सब्जेक्ट है वो है आपका M G P zero zero four, तो गांधी जी की पॉलिटिकल थॉट के बारे में, तो इसके अंदर हमें टोटल अगर आप देखोगे तो यूनिट सिक्सटीन, ठीक है, तो एमजीपी वाले में देखोगे गांधी जी के में हमें टोटल फिफ्टीन यूनिट देखने को मिलने वाले हैं और एमपीएससी की बात करेंगे तो टोटल सिक्सटीन यूनिट देखने को मिलने वाले हैं। चलो ये चैप्टर तो समझ में आ गया। बात करते हैं कि यहाँ से सबसे यानी इसमें हमारे टॉपिक में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है, इसमें क्या-क्या चीज़ें पूछी जा सकती है और इन दोनों में से हमें कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहिए। तो देखो यहाँ पर सबसे पहले M P S C zero zero four की बात करती हूँ। ये पहले भी था लेकिन अब आपको इसमें पढ़ना ही पड़ेगा। पहले तो चॉइस थी करना या नहीं करने वाली बात थी। देखो M P S C zero zero four की बात करते हैं तो इसके सिलेबस की अगर आप बात करोगे तो आपको इसमें पढ़ना है यहाँ पर social religious and political thought, ठीक है, सामाजिक धार्मिक और उसके राजनीतिक विचार क्या है वो हमें करना है। नेक्स्ट आपको ओरिएंटलिस्ट डिस्कोर्स और कॉलोनियल मॉडर्निटी के बारे में बताना है। पॉलिटिकल थॉट क्या थे मॉडर्न इंडिया की, उसकी विशेषताएं बतानी है। इसी तरीके से आपको राजा राम मोहन रॉय, बंकिम चंद्र चटर्जी, ज्योतिबा फुले, दयानंद सरस्वती, इनके बारे में बताना है, ठीक। इसी तरीके से जो आपको मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट यानी कि दादा भाई नौरोजी, एम जी रानाडे और बाल गंगाधर तिलक। ओवरऑल अगर हम देखते हैं तो इस बुक के अंदर आपको हर एक लीडर के बारे में डिटेल में पता होना चाहिए, चाहे वो स्वामी विवेकानंद हो, श्री अरविंदो घोष हो, वी डी सावरकर हो, एम एस गोलकर हो, ठीक है, चाहे सही सर सैयद अहमद खान, इकबाल, चाहे कोई भी हो, आप देख सकते हो। इसी तरीके से सबके ऊपर एक चैप्टर दे रखा है, Mahatma Gandhi, Jawaharlal Nehru, B R Ambedkar, Rabindranath Tagore, M N Roy और बाकी के जयप्रकाश नारायण। तो ये पूरे फिफ्टीन चैप्टर आपको देखने को मिलते हैं। रही बात तो याद रखना इसमें कहीं से भी कुछ भी पूछ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर लीडर के ऊपर बात की जा रही है तो वो महात्मा गांधी भी पूछ सकते हैं, जवाहरलाल नेहरू भी, बी आर अंबेडकर भी, रविंद्रनाथ टैगोर भी। तो इस वाले बुक में ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं और इनसे रिलेटेड हमें सारी चीज़ें इसमें पढ़ना है। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट जो हमारा जो नया एक सिलेबस आया है, एमजीपी नाम से काम भी समझ आ रहा है कि यहाँ पर हमें गांधी जी से रिलेटेड सारी बातें हो रही है कि इनके पॉलिटिकल थॉट क्या थे, इस वाले बुक में हम इसके बारे में पढ़ने वाले हैं। यहाँ पर आप देखोगे कि इसमें जो हमें चैप्टर आप देखोगे तो आपको इस तरीके का चैप्टर मिलेगा कि गांधी जी के पॉलिटिकल थॉट क्या, उस पर इंट्रोडक्शन, गांधी जी के स्टेट को लेकर के, सिटीजनशिप को लेकर के क्या व्यूज़ है, गांधी जी के डेमोक्रेसी को लेकर क्या व्यूज़ है, गांधी जी के नेशनलिज्म यानी राष्ट्रवाद को लेकर के उनके क्या विचार है, वो आपको बताना है।
नेक्स्ट ब्लॉक में आपको सबके राइट्स, ड्यूटी, मींस और एंड, लिबर्टी, इक्वालिटी, पावर, अथॉरिटी, ये आपको बताना है। उसके बाद गांधी जी को कोलोनियलिज्म, इंपीरियलिज्म, लिबरलिज्म, कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म, तो ये सारे व्यू सोशलिज्म, मार्क्सिज्म के ऊपर इनके क्या विचार है ये आपको बताना है। इसी तरीके से आगे देखोगे तो आपको बताना है कि गांधी जी का जो वायलेंस के ऊपर जो स्ट्रगल चल रहा था, conflict resolution, pacific world war, sorry world order, तो ये सब कुछ हमें इस बुक में बताना होगा, ठीक है। तो देखो बहुत सिंपल सी चीज़ है, ये आपकी चॉइस है कि आपको सिर्फ गांधी जी को लेकर के देखना है कि गांधी जी को इन सबसे रिलेटेड क्या व्यूज़ है ये आपको बताना है। आप लोगों ने ऑलरेडी अगर इस बुक की बात करें 102 पढ़ रखा है, जिसमें हमने imperialism, colonialism, liberalism, socialism, Marxism already हमने ये चीज़ें पढ़ी हुई हैं, ठीक है, लिबर्टी, इक्वालिटी। और बाकी मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी जिसकी पॉलिटिकल साइंस, जिसकी पॉलिटी अच्छी है तो आप लोग कुछ भी ले सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। अब ये आपको देखना है कि आप किस चीज़ में कंफर्टेबल होंगे कि हम कौन सा क्वेश्चन पेपर यानी कौन से सब्जेक्ट को ईजिली से सॉल्व कर सकते हैं। आइए चलिए मैं आपको एक बार क्वेश्चन पेपर भी दिखा देती हूँ कि इन दोनों सब्जेक्ट में क्वेश्चन जो है किस तरीके से पूछे जाते हैं, तो आपको और भी ईजी हो जाएगा कि आपको इन दोनों सब्जेक्ट में से कौन से सब्जेक्ट को लेना चाहिए, ठीक है। चलिए, और वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक शेयर करना मत भूलना। आपको सिर्फ वीडियो को लाइक और शेयर करना है, और वीडियो पसंद आए तो कमेंट भी करना है। और अगर आपके कोई भी डाउट या क्वेरी है तो Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, नहीं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट के थ्रू भी पूछ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम बात करने वाले हैं कि यहाँ पर हमें क्या करना है कि यहाँ पर अब इन दोनों सब्जेक्ट में थे मैंने आपको ये आइडिया बता दिया कि आपको कौन से क्वेश्चंस करने हैं या कौन सी बुक में हमें क्या चीज़ बताई जा रही है। चलिए क्वेश्चन पेपर भी देख लेते हैं, आपको एक आइडिया भी हो जाएगा कि यहाँ से क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं। देखो सबसे पहले हम बात करेंगे आपके social and political thought in modern India. तो जैसे कि हम देख सकते हैं पॉलिटिकल साइंस के सब्जेक्ट है, बट एम ए हिस्ट्री का ही पार्ट है। तो पहले ये एग्जाम अगर हम देखते हैं तो ये सिर्फ 50 मार्क्स का आता था, बट कोई नहीं, आप अब सारे क्वेश्चंस को, अ, डबल करके लेके चलना। देखो सबसे पहले सेक्शन 1 में देखो आपसे पूछा है distinct feature of pre modern Indian political thought के बारे में बताना है। फिर इन्होंने नेक्स्ट पूछा है nature of social reform, Hindu renaissance in early colonial India. फिर आपको नेशनलिज्म के बारे में बताना है और इसके क्या रेफरेंस थे लिबरल आइडियाज़ को लेकर के। फिर आपको एम एस गोलवालकर के व्यू क्या थे हिंदू नेशनलिज्म को लेकर के। और नेक्स्ट हमें बताना है examine various trends in Muslim thinking in pre independent India. ये क्वेश्चन देखो चेंज होते रहते हैं, ये नहीं है कि ऐसे ही आएगा। उसके बाद देखो ये इन्होंने आपके रविंद्रनाथ टैगोर की फ्रीडम को लेकर क्या थ्योरी थी और पंडित रमाबाई की क्या व्यूज़ है पेट्रियार्की को लेकर के, रायकर के जो है ये इन्होंने आपके क्रिटिक किया था हिंदुज़म को, उसके क्या व्यूज़ हैं। और नेक्स्ट आप देखोगे आपको बताना है गांधी जी के पॉलिटिकल ओरिएंटेशन के बारे में बताना है, जवाहरलाल नेहरू के क्या व्यूज़ थे सेक्युलरिज्म को लेकर के। इसी तरीके से बी आर अंबेडकर का कास्ट सिस्टम से क्वेश्चन आया है। तो इस तरीके से आप देखोगे अदर लीडर के बारे में भी एग्जाम में पूछा जाता है, वो और भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं यही आएगा, बट आप देख सकते हो कि आपको यहाँ पर किस तरीके के क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। आप हिंदी मीडियम में भी देख सकते हो। तो यहाँ पर क्या है, आपको कोई भी लीडर, यहाँ पर कोई स्पेसिफिक नहीं है कि ये क्वेश्चन रिपीट होता है। तो यहाँ पर आपको आगे आने वाले वीडियोस में देखने को ज़रूर मिलेगा कि मैं आपको यहाँ पर पाँच सालों के क्वेश्चन पेपर को ज़रूर एनालाइज कराऊंगी कि सबसे ज़्यादा question M P S C zero zero four और एम जी पी से कहाँ से पूछे जाते हैं, आपके लिए क्या बेनिफिशियल होगा। बट अभी वो आगे के टाइम पर आएगा, अभी आपके एग्जाम में टाइम है, बट अभी आप सभी री रजिस्ट्रेशन का फॉर्म फिल कर रहे हैं, तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि कौन सा आपको सब्जेक्ट लेना चाहिए कौन सा नहीं, क्योंकि आप में से कई ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो साइबर कैफे से फिल कराते हैं या खुद भी फिल करते हैं, तो जल्दबाजी में खुद भी हम लोग फिल कर देते हैं। एग्जामिनेशन का टाइम आता है तो लगता है हमने ये क्यों फिल किया, हमें कुछ और करना था, फिर आप चेंज करवाते हो। तो उससे बेटर है कि पहले आप इस वीडियो को पूरे कंप्लीटली देख लोगे तो आपको एक प्रॉपर तरीके से एक आइडिया रहेगा जो आपके इन फ्यूचर अदर एग्जाम में भी हेल्प होगा। ठीक है, चलिए हमने M P S C zero zero four का क्वेश्चन पेपर देख लिया। आगे बात करते हैं आपके एम जी पी में किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एम जी पी में भी देखो ये क्वेश्चन पेपर भी जून 2022 का ही है, गांधी जी का पॉलिटिकल थॉट पे। तो देखो यहाँ पर आपसे पूछा है गांधी जी के criticism of western civilisation, Gandhi ji का कॉन्सेप्ट बताओ सिटीजनशिप पे, Gandhi ji notion of Indian as a nation, Gandhi ji ने रिजेक्ट किया था आपका idea that end justify means, और गांधी जी के शॉर्ट नोट आपको बताने हैं, गांधी जी के व्यूज़ क्या है रेशियल और कास्ट इक्वालिटी को लेकर के, गांधी जी के आइडल स्टेट को लेकर के। ठीक है, सेक्शन बी में आप देखोगे तो आपको बताना है फ्रीडम और इक्वालिटी के बीच में रिलेशनशिप हमें बताना है। गांधी जी के पॉलिटिकल थॉट ऑब्वियस चैप्टर का नाम है, लेकिन इन शॉर्ट अगर हम देखें तो फ्रीडम और इक्वालिटी के बारे में रिलेशनशिप पूछ रहा है। नेक्स्ट आपको गांधी जी ने जो मार्क्सवादियों को रिजेक्ट किया था उसके बारे में बताना है। गांधी जी का जो सत्याग्रह हमें एक कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन देखने को मिलता है वो बताना है, और गांधी जी का पैसिफिज्म और इस तरीके से विलेज और सिटी में डिफरेंस बताना है, गांधी जी के अकॉर्डिंगली विलेज और सिटी में क्या फ़र्क है, और आपका सत्याग्रह। तो ये क्वेश्चन कुछ भी आ सकता है, बट मैंने एक आपको एक आइडिया दे दिया, एक हिंट दे दिया कि यहाँ से इन दोनों ही बुक से किस तरीके से क्वेश्चंस ये लोग पूछते हैं या पूछे के जाने के चांसेस हैं। अदरवाइज आगे आने वाले दिनों में हमारे चैनल पर आपको वीडियो मिलेगी देखने को कि इनमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या है। आशा करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपको क्लियर हो गया होगा कि आपको कौन से सब्जेक्ट लेने चाहिए और कौन से नहीं।
रही बात आपके बाकी के अदर सब्जेक्ट के जो सिलेबस की बात है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगी, जिसमें आपके MHI3, 8, 9, 10 और 11 इसके कंप्लीट सिलेबस हमें आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेगा। लेकिन आज के वीडियो में बस इतना ही, क्योंकि आपको यहाँ पर ये बताना था इम्पॉर्टेंट कि दो सब्जेक्ट में से, क्योंकि ये तो आपके कंपलसरी, ये तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, तो आपको अभी ये देखना है कि इन दोनों में से आपके लिए कौन सा बेनिफिशियल है। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको इन दोनों में से सबसे बेटर जो है कौन सा लगता है, ठीक है। तो चलिए स्टूडेंट, आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.